Welcome to IDEA CLASSES. Friends, मैं ITI fitter theory में हैंड टूल से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा। यह वीडियो का पार्ट नंबर सिक्स है। इस वीडियो में भाई से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां होगी। और जो चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब करें और बगल में बनने वाले बेल आइकन पर दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जल्द आ सके। जो पीछे का वीडियो नहीं देखे, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया गया, वहाँ से जाकर देख सकते हैं। वाइस, ये ये कौन सा औजार है? तो ये वाइस है। जब वर्कशॉप में जॉब को बनाया जाता है उसे अच्छी से पकड़ने के लिए जिस साधन का प्रयोग किया जाता है वाइस कहलाता है। वाइस एक प्रकार का जॉब पकड़ने वाला साधन है जिसमें जॉब को मजबूती से पकड़कर उसे फाइलिंग, मशीनरिंग और दूसरे प्रकार का ऑपरेशन किया जा सकता है। पहला है बेंच बेंच वाइस। पहला कौन सा है? तो बेंच वाइस है। ये कौन सा औजार है? तो ये बेंच वाइस है। इसमें प्रमुख पार्ट है, ये क्या है? तो स्लाइडिंग जा है। ये कौन सा जा है? तो स्लाइडिंग जा है। ये हैंडल है, ये स्क्रू है और ये क्या है? तो स्लाइड है। ये क्या है? तो ये स्लाइडर है और ये है बेस और ये एनविल है, ये स्टैटिक जा है। ये कौन सा जा है? तो ये स्टैटिक जा है। इस इसको पैरेलल जा वाइस भी कहते हैं, जिसको प्रायः बेंच पर फिट किया जाता है। इसका साइज इसके जा के चौड़ाई से लिया जाता है। भारतीय स्टैंडर्ड यानी बी आई एस के अनुसार प्रायः पचहत्तर से डेढ़ सौ एम एम तक पाई जाती है। वाइस बेंच वाइस का प्रयोग उन कार्यों को अच्छी तरह बांधने के लिए किया जाता है जिन पर प्रायः फाइलिंग, चिपिंग, हेक्साइंग इत्यादि ऑपरेशन करने की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है, इसमें प्रायः निम्नलिखित पार्ट है। इसमें क्या है? तो निम्नलिखित पार्ट है, उसमें कौन सा मटेरियल का कौन सा पार्ट बना है वो पता करते हैं। तो ये फिक्से फिक्सेबल जा है तो ग्रे कास्ट आयरन का बना होता है, मूवेबल जा है तो ग्रे कास्ट आयरन का, जा प्लेट है तो टूल स्टील का, स्पिंडल है तो माइल्ड स्टील का, हैंड हैंडल है तो माइल्ड स्टील का, बॉक्स नट है तो cast iron, phosphorus bronze, gun metal का बना होता है। नेक्स्ट, बेंच वाइस की ऊंचाई का संयोजन यानी adjustments of bench vice height. निम्नलिखित में से किसी एक का प्रयोग करके बेंच वाइस की ऊंचाई का संयोजित किया जाता है। ये दो पर दो है, इसमें से एक से क्या होता है तो उसको ऊंचाई का संयोजित होता है। पहला है वाइस के बेंच के नीचे लकड़ी का पैकिंग लगाकर, दूसरा है अच्छी तरह से डिजाइनिंग किया हुआ वाइस पिक्चर प्रयोग किया जाता है, दूसरा है बेंच वाइस की ऊंचाई तब सही होती है जब बेंच वाइस का ऊपरी फेस कार्य करने वाले श्रमिक केहुनी के बराबर होता है, जबकि श्रमिक बाजू को मोड़कर अंगुली ठुड्डी में लगाकर खड़ा है। नेक्स्ट है पाइप वाइस। ये कौन सा वाइस है? तो ये पाइप वाइस है। इसमें है तो ऊपर ये स्क्रू नट है, ये कौन सा है? तो ये है तो टॉमी बार है। इसको क्या नाम है? यहाँ मूवेबल जा है। ये कौन सा जा है? तो ये मूवेबल जा है। और ये कौन सा? ये बेस है और ये फिक्स जा है। नीचे वाला कौन सा जा है? तो ये फिक्स जा है और ये हैंडल है। ये कौन सी है? तो हैंडल है। इस इस प्रकार इस वाइस का प्रयोग इस वाइस के जा प्रायः भी आकार के बने होते हैं। इस का मूवेबल जा लंबवत यानी वर्टिकल खुलता है। इस प्रकार का वाइस को गोल आकार जॉब आसानी से बांधने, गोल आकार के जॉब को आसानी से बांधने के लिए किया जाता है। इस भाग वाइस का अधिकतर प्रयोग पाइप फिटिंग के समय और बिजली के वर्कशॉप में किया जाता है। नेक्स्ट है लेग वाइस कौन सा है? तो लेग वाइस है। ये कौन सा वाइस है? तो लेग वाइस है। ये लेग वाइस में ये कौन सा पार्ट है? तो थ्रेड जा है। ये कौन सा है? तो थ्रेड जा है। ये सॉलिड सॉलिड जा है। ये मूवेबल जा है। और ये कौन सा है? तो ये स्पिंडल है। ये कौन सी क्या है? तो स्पिंडल। और ये है तो पोविड है, पोवाइड है। ये लेग है और ये क्लैंप और ये स्प्रिंग है। इस आकार इस आकार के वाइस की टांगें लंबी होती है। इसको प्रायः लकड़ी के मजबूत लट्ठे या बेंच में फिट किया जाता है। ये क्या है? तो ये लकड़ी का लट्ठा में इसे क्या किया गया है? तो फिट कर दिया गया। क्या किया गया? तो फिट करके इसमें काम किया जाता है। इस वाइस को जॉब समानांतर न खुला खुलकर गोलाई से खुलते हैं। इसका अधिकतर प्रयोग लोहारगिरी शॉप में किया जाता है, जिससे इस पर गर्म जॉब को बांधकर फोर्जिंग, वेल्डिंग इत्यादि कार्य किया जाता है। इस वाइस का इस वाइस के बॉडी रॉ आयरन या माइल्ड स्टील की बनाई जाती है। इसका साइज इसके जा की चौड़ाई से लिया जाता है। कहाँ से लिया जाता है? तो इसके जा का चौड़ाई से। नेक्स्ट है हैंड वाइस। ये कौन सा वाइस है? तो हैंड वाइस है। ये हैंड वाइस में ये ये क्या है? तो थ्रेड स्क्रू है। ये क्या है? तो विंग नट विंग नट है। ये पिन है और ये है तो जा है। जैसा कि नाम से सिद्ध है, इस वाइस को हाथ से पकड़कर पकड़कर प्रयोग में लाई जाती है। इसके इसके जा समानांतर न खुलकर गोलाई के रूप में खुलते हैं। कैसे खुलते हैं? तो गोलाई के रूप में खुलते हैं। इसके जा को खोलने और बंद करने खोलने और बंद करने बंद करने के लिए एक विंग नट का प्रयोग लाया जाता है। क्या लाया जाता है? तो एक विंग नट का प्रयोग लाया जाता है। वर्कशॉप में इसका प्रयोग छोटे छोटे कार्यों को पकड़ने के लिए किया जाता है। यह प्रायः माइल्ड की बनाई जाती है। क्या चीज़? तो माइल्ड की बनाई जाती है। इसका साइज इसके जा के चौड़ाई के लिए किया जाता है। क्या क्या? इसके जाओ के चौड़ाई के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है तो पिन वाइस। ये कौन सा वाइस है? तो ये दोनों पिन वाइस है। ये प्लक पिन पिन प्लक है। तो इस प्रकार के वाइस छोटे आकार के होती है, जिसकी बनावट में एक और हैंडल होते हैं और दूसरी ओर चक होते हैं। क्या होती है? तो चक होती है। इसके चक को घुमाकर उसके छोटे छोटे जॉब को, पिन इत्यादि को आसानी से पकड़ा जा सकता है। इसका अधिकतर प्रयोग घड़ी साज और इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के द्वारा किया जाता है। यह प्रायः माइल्ड स्टील की बनाई जाती है। नेक्स्ट है टूल मेकर वाइस। कौन सा वाइस है ये? तो टूल मेकर वाइस है। इस प्रकार के वाइस बहुत छोटे साइज के समानांतर जा वाली वाइस होती है। यह वाइस प्रायः टूल मेकर के द्वारा प्रयोग लाई जाती है। यह प्रायः स्टील की बनाई जाती है। किस चीज़ की बनाई जाती है? तो स्टील की बनाई जाती है। इसका साइज इसके जा के चौड़ाई के के लिए किया जाता है। इसके किसके लिए किया जाता है? तो जा के चौड़ाई के लिए किया जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग स्पैनर्स के बारे में देखेंगे। और अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट अवश्य करें। अगर हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और बगल में बनने वाले बेल आइकन अवश्य दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जल्द आ सके।